अस्सलामुअलैकुम। तो कैसी है मेरी वाईटी की छोटी सी फैमिली? उम्मीद है आप सभी खैरियत से होंगे। आज हम Roshan kitchen में आपके साथ शेयर कर रहे हैं चावल की खीर की रेसिपी, जिसको हम बहुत ही आसान तरीके से बनाएँगे और इसका जो टेस्ट है वो भी बहुत अच्छा आएगा। इंशाअल्लाह आपको ये चावल की खीर की रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो आप रेसिपी को ज़रूर फुल वॉच करें। रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कर सकते हैं। आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो चलो हम रेसिपी को देख लेते हैं। बहुत ही आसान रेसिपी है। एक तपेली लेंगे और उसमें दूध ऐड करेंगे हम। तो यहाँ पर हम पैकेट वाला दूध का इस्तेमाल कर रहे हैं। दो पैकेट दूध का इस्तेमाल करेंगे तो दो लीटर दूध है यहाँ पर और इसे हम अच्छे से उबालेंगे। देखें आप यहाँ पर दूध को हमें अच्छे से गाढ़ा होने देना है और इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है। लगातार हम इसे चलाते रहेंगे और इसे हम इस तरीके से उबाल लेंगे, जिसकी वजह से दूध गाढ़ा होने लगेगा। काफ़ी अच्छे से हमें यहाँ पर दूध को गाढ़ा करना है, जिससे कि खीर का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। दूध अच्छे से उबल चुका है। अब हम यहाँ पर इसमें शक्कर ऐड करेंगे। तो दो लीटर दूध के हिसाब से हम यहाँ पर इसमें शक्कर ऐड करेंगे। दो कटोरी शक्कर ऐड कर रहे हैं यहाँ पर। आप चाहें तो इसे चख सकते हैं और कम ज़्यादा होने पर और थोड़ा बहुत ऐड कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर इसमें चावल ऐड करेंगे। चावल को हमने इसी कटोरी से लिया था, एक कटोरी चावल और उस चार पाँच कटोरी जितना पानी ऐड करना है और उसे प्रेशर कुकर में सीटी ले लेना है। तो चावल जो है वो काफ़ी अच्छे से घुल जाएगा और पक जाएगा। उसके बाद हम यहाँ पर इसमें ऐड कर देंगे इस तरीके से। आप चाहें तो चावल को मिक्सी में पीस सकते हैं। या आप इस तरीके से इसे उबाल लेना है। थोड़ा सा शुगर हम यहाँ पर और ऐड करेंगे क्योंकि ये थोड़ा सा कम लग रहा था। अब हम यहाँ पर इसमें इलायची पाउडर ऐड करेंगे। तीन से चार इलायची को इस तरीके से कूट के हमने ऐड किया है। कुछ ड्राई फ्रूट्स हैं जिसे हम यहाँ पर ऐड करेंगे। इसमें बादाम है, काजू है, किशमिश है, चारोली है और खोपरा है। सारी चीज़ें हमने यहाँ पर इसमें ऐड कर दी हैं और अब हम यहाँ पर इसे अच्छे से उबाल लेंगे। ड्राई फ्रूट्स हमें यहाँ पर लास्ट में ऐड करना है। देखें आप इस तरीके से अच्छे से अभी हम यहाँ पर इसे उबाल आने देंगे। रेसिपी तो छोटी सी है, लेकिन हम जब भी खीर बनाते हैं तो दूध को हम जितना ज़्यादा उबालते हैं ना, जितना ज़्यादा गाढ़ा करते हैं, इसका जो टेस्ट है वो उतना ही अच्छा आता है। तो आप ध्यान रखें, हमें दूध को अच्छे से सात से आठ मिनट तक उबालना है, जिससे कि खीर का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा।
अच्छे से उबाल आ रहा है इसमें, देखें आप इस तरीके से। और अब हम यहाँ पर इसमें खीर का जो मसाला होता है ना, वो ऐड करने वाले हैं। मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाता है, आप भी ज़रूर ऐड करें, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। हमने एक पैकेट यहाँ पर खीर के मसाले का इस्तेमाल किया है। और अब हम यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखें आप यहाँ पर इसका जो कलर है वो चेंज होने लगा है। अभी हम यहाँ पर इसे तीन से चार मिनट तक और अच्छे से उबालेंगे, ताकि इस मसाले का जो भी टेस्ट है, जो भी फ्लेवर है, वो अच्छे से खीर में आ जाए। देखें आप यहाँ पर अच्छे से हमें यहाँ पर खीर को गाढ़ी होने तक उबाल लेना है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये दूध कितना था और ये अभी उबाल आने के बाद कितना हो गया है। बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है और आप चाहें तो इसमें मावा या खोया भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ऐसे भी ये वाली जो खीर है ना, उसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आएगा, क्योंकि हम यहाँ पर दूध को गाढ़ा करेंगे ना तो उससे उसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आएगा। अब हम यहाँ पर गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे।
खीर बनकर तैयार हो चुकी है तो हम यहाँ पर इसे इस तरीके से निकाल लेंगे। देखें आप, काफ़ी अच्छे से ये बनकर तैयार हुई है और देखें आप, ये बिल्कुल गाढ़ी गाढ़ी खीर बनकर तैयार हुई है। जितना ज़्यादा हम दूध को बॉईल करेंगे ना, उतना ही अच्छा टेस्ट इस खीर का आता है। तो आप इस बात का ध्यान रखें। चावल की खीर की रेसिपी बहुत ही आसान तरीके से बनकर तैयार हो चुकी है। आप चाहें तो इसे गरम-गरम सर्व कर सकते हैं, लेकिन हमारे यहाँ इसे ठंडा होने पर खाया जाता है। आपको जैसा ठीक लगे वैसे आप इसे सर्व करें। और रेसिपी कैसी लगी है आपको कमेंट करके ज़रूर बताना। रेसिपी पसंद आई हो आप लाइक शेयर कर सकते हैं और आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो फिर मिलेंगे अगली रेसिपी में, तब तक के लिए आप सभी अपना अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।